Hey guys, welcome back to the next part of Under the Power. लेकिन अगर आपने इसकी प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे हैं तो आप इसकी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। So without wasting time let's start the explanation. So part की स्टार्टिंग में शनोंग बहुत दुखी होती है क्योंकि उसकी बेस्ट फ्रेंड लान्या अब मर चुकी है। हालाँकि वो नहीं जानती है कि लान्या ज़िंदा है। तभी उसके पास डयांग आता है। डयांग शेनोंग को पसंद करने लगा है, लेकिन वो उसे ये बात कह नहीं पाता और शेनोंग डयांग को बिल्कुल पसंद नहीं करती क्योंकि वो जियाओ से प्यार करती है। दूसरी ओर जंगल के अंदर जिन चलते चलते थक जाती है और वो ल्यू से कहती है कि अब मैं और नहीं चल सकती। तो ल्यू उससे कहता है कि लगता है हमें रात यहीं बितानी होगी। ये सुन के जिन डर जाती है और कहती है कि एक लड़का और लड़की एक साथ रात कैसे गुजार सकते हैं। तो ल्यू कहता है तुम खुद डिसाइड कर लो, तुम ये सब फालतू बकवास करना चाहती हो या जीना चाहती हो। इसके बाद वो दोनों आग जलाते हैं और उसके आसपास बैठ जाते हैं। तभी जिनको भूख लगने लगती है और वो अपने पेट पर हाथ रख लेती है। लियो जिनको ऐसे देखता है और वो समझ जाता है कि जिनको भूख लगी है, क्योंकि जब भी जिनको भूख लगती है वो हमेशा अपने पेट पर हाथ रख लेती है। लियो जिनको अपनी गन देता है और उससे कहता है तुम किसी भी वाइल्ड एनिमल को मारकर ला सकती हो जिससे कि तुम उसे खा सको। लेकिन जिन उस गन से कई बार फायर करती है लेकिन वो किसी भी एनिमल को नहीं मार पाती है। लियो जो दूर बैठकर ये सब देख रहा होता है वो अचानक से उठकर जिनके पास आता है और निशाना लगाने के लिए उसका हाथ पकड़ लेता है। लियो को अपने इतने करीब पाकर जिन नर्वस हो जाती है। लियो अचानक से निशाना लगाता है और एक कबूतर नीचे गिर जाता है। जिन उस कबूतर को पकाकर खाने लगती है। इसके बाद वो लियो से कहती है कि ये लास्ट पीस बचा है, अगर आप चाहे तो उसे खा सकते हैं। वैसे आपने रात के अंधेरे में भी एक ही बार में इतना अच्छा निशाना कैसे लगाया, क्या आप मुझे भी सिखा सकते हैं? तो लियो कहता है कि ठीक है, लेकिन वो तो इस बात पे डिपेंड करता है कि तुम उसके बदले में मुझे क्या देती हो। तो जिन कहती है कि क्यों ना मैं आपके लिए कुछ ऐसा करूँ जिससे कि आपकी बोरियत दूर हो जाए। और जिन ल्यू के लिए एक ड्रामा परफॉर्म करना स्टार्ट कर देती है और ल्यू उसको गौर से देखने लगता है। इसके बाद ल्यू अपना सर पकड़ के बैठ जाता है और उससे कहता है कि मैं बहुत थक चुका हूँ, अब तुम मुझसे बाद में बात करना। और जिन उसे रात भर ऐसे ही बैठकर घूर घूर कर देखती रहती है। तभी वह पेड़ के पीछे से छिपकर लाने आती है जो उन दोनों को एक दूसरे के साथ देख लेती है। अगले दिन जिन और ल्यू जब वापस अपनी जर्नी स्टार्ट करते हैं तो उन दोनों को जंगल में एक वुडन हाउस दिखाई देता है। उस घर में अंदर जाने पर उन्हें वो सारा खजाना दिखाई देता है जो कि झोऊ ने चुराया था। ये देखकर जिन बहुत खुश हो जाती है क्योंकि उसे लगता है कि केस सॉल्व हो चुका है, लेकिन ल्यू को कुछ अजीब लगता है और वो जिन से कहता है कि जल्दी चलो, हम किसी जाल में फंस चुके हैं। लेकिन इससे पहले कि वो लोग वहाँ से भाग पाते, लाने अपने आदमियों के साथ आती है और उन्हें चारों तरफ से घेर लेती है। सभी आपस में फाइट करने लगते हैं।
लानिया जिन को कस के पकड़ लेती है और उसके गर्दन पर तलवार रख देती है। फिर अचानक वो जिन को धक्का देती है, लेकिन तभी लियू वहाँ आ जाता है और जिन को संभाल लेता है। और इसके बाद हमेशा की तरह वहाँ योंग शिफैन भी अपने आदमियों के साथ आ जाता है। वो लानिया को अरेस्ट करवा देता है और वो सारा खजाना जो उन्हें मिला था वो उसे अपने साथ ले जाता है, ये कहकर कि ये खजाना मिनिस्ट्री ऑफ वर्क्स का है। और लियू भी उसके सामने कुछ नहीं कहता, सिर्फ उसकी हाँ में हाँ मिला देता है। इसके बाद योंग शिफैन की नज़र जिन पर पड़ती है और वो लियू से कहता है कि तुम्हारी ये असिस्टेंट मुझे कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गई है, अगर तुम्हें कोई एतराज़ ना हो तो क्या मैं इसे अपनी पर्सनल असिस्टेंट बना सकता हूँ? और जिन घूर घूर के योंग शिफैन को देखने लगती है। जब लियू कोई जवाब नहीं देता तो योंग शिफैन उससे कहता है कि कोई बात नहीं, मैं तुमसे तुम्हारी असिस्टेंट छीनना नहीं चाहता, मैं तो सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि इसको बहुत चोट लगी है, तो क्यों ना तुम दोनों मेरे साथ मेरी बोट पर चलो, थोड़ा सा आराम हो जाएगा। इसके बाद योंग शिफैन उन दोनों को अपने साथ अपनी बोट पर ले जाता है और उनके खाने पीने का इंतजाम करता है।
तभी वहाँ जिन आती है और वो कपड़े चेंज करके आती है। उसने वो कपड़े पहने होते हैं जो उसे योंग शिफैन ने दिलवाए होते हैं। योंग शिफैन उसे अजीब सी तरह से देखने लगता है और ये देखकर लियू को बहुत गुस्सा आता है। योंग शिफैन लियू के गुस्से को भी देख लेता है। इसके बाद लियू को और ज़्यादा चढ़ाने के लिए योंग शिफैन लियू से कहता है कि तुम्हारी असिस्टेंट अच्छे कपड़ों को पहन के बिल्कुल ही डिफरेंट लगती है और खूबसूरत लगती है। और इसके बाद योंग शिफैन जिन से कहता है कि तुम ज़रा मेरे और करीब आओ, लेकिन जिन थोड़ा सा करीब आती है और उसके बाद और ज़्यादा आने से इनकार कर देती है और योंग शिफैन से कहती है कि मैं आपके बराबर बैठने की गुस्ताखी कैसे कर सकती हूँ। तभी लियू योंग शिफैन से कहता है कि सर ये लड़की ऐसी ही है, ये बहुत रूड है, आप इसको जाने दो। लियू ने तो ऐसा जिन को बचाने के लिए कहा था, लेकिन जिन लियू की तरफ गुस्से से देखने लगती है। इसके बाद योंग शिफैन जिन को ज़बरदस्ती ड्रिंक सर्व करवाता है। जिन पीने का ड्रामा करती है बट एक्चुअली वो उसको फेंक देती है।
इसके बाद योंग शिफैन जानबूझकर जिन से बेडरूम को लेकर और रिलेशंस को लेकर गंदी गंदी बातें करने लगता है। तो जिन उससे कहती है कि सर मैं इस बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानती, आप मुझे माफ़ कीजिए। इसके बाद योंग शिफैन अपनी मेड से कहता है कि आज के लिए जिन को हमारे गेस्ट रूम में रहने के लिए दे दो, कुछ समय बाद मैं इससे मिलने जाऊंगा। जिन को ये सुनकर बहुत गुस्सा आता है और वो योंग शिफैन से कहती है कि सर आप इस तरह की बातें कैसे कर सकते हैं, लेकिन तभी लियू उसे इशारा करता है और जिन को चुपचाप वहां से जाने के लिए कह देता है। इसके बाद योंग शिफैन लियू से कहता है कि आज रात के लिए तुम भी अपनी पसंद की कोई भी लड़की मेरी इन मेड्स में से चुन सकते हो। तो लियू मना कर देता है और कहता है कि मेरे पिताजी बहुत स्ट्रिक्ट हैं, इसलिए मैं ये सब कुछ नहीं करता, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है। तो योंग शिफैन कहता है कि तुम चिंता मत करो, आज रात के लिए तुम्हें तुम्हारी फेवरेट लड़की ही मिलेगी, अपने रूम में जाओ। लियू अपने कमरे में जाता है तो उसे अपने बिस्तर पर एक लड़की सोई हुई दिखाई देती है जिसने पूरी तरह से ब्लैंकेट को कवर किया होता है। वो चुपचाप जाता है और अपनी चेयर पर सर पकड़ के बैठ जाता है।
योंग शिफैन और लानिया दोनों उन दोनों के कमरे के बाहर आकर खड़े हो जाते हैं ये देखने के लिए कि अंदर क्या हो रहा है। लियू जब ब्लैंकेट हटाता है तो वो लड़की कोई और नहीं बल्कि जिन होती है। उसको देखकर लियू के चेहरे पर स्माइल आ जाती है और वो कहता है कि अच्छा तो वो तुम हो जो आज रात मुझे कंपनी देने वाली हो। लियू जानता था कि योंग शिफैन ने ये सब कुछ जानबूझकर किया है और वो बाहर खड़े होकर ज़रूर ये सब कुछ देखना चाहता है, इसलिए वो जानबूझकर अपने कपड़े उतारने का ड्रामा करता है। लेकिन उसे ऐसा करते देख जिन डर जाती है और उससे कहती है कि सर आप मेरे साथ इस तरह से नहीं कर सकते। लेकिन लियू उसकी कोई भी बात नहीं सुनता। वो धीरे धीरे उसके करीब आता है और उसे किस करने का ड्रामा करने लगता है और जिन लगातार चिल्लाती रहती है और लियो को ढेर सारी गालियाँ देती है। इसके बाद जब लियो उसे धीरे धीरे किस करने के लिए आगे बढ़ता है तो जिनकी आँखें खुली की खुली रह जाती हैं और वो चीखना चिल्लाना बंद कर देती है। तो लियो उससे धीरे से कहता है कि अपना चिल्लाना जारी रखो क्योंकि कोई है जिसकी नज़र हम पर है। इसके बाद जब योंग शिफैन वहाँ से चला जाता है तब लियू सारी बातें जिन को बताता है कि उसने ऐसा क्यों किया। तो जिन उससे पूछती है कि सर मैंने हमेशा देखा है आप वैसे बहुत ब्रेव हैं, लेकिन योंग शिफैन के आगे आप हमेशा झुक जाते हैं, ऐसा क्यों? लेकिन लियो उससे कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है, वो कभी भी मुझे दबा नहीं सकता। इसके बाद वो जिन का हाथ पकड़ता है और उस पर कुछ लिखता है जिसका मतलब होता है कि मैं जानबूझकर उसके सामने खुद को वीक दिखाता हूँ। फिर वो जिन से कहता है कि तुम्हें बहुत भूख लगी होगी, क्या तुम्हारे लिए कुछ खाने के लिए मंगवाऊँ? तो जिन उसे नूडल्स मंगवाने के लिए कहती है और बहुत खुश हो जाती है। इसके बाद वो जिन के लिए नूडल्स मंगवाता है और उसे अपने हाथों से खिलाने लगता है। जब जिन का पेट भर जाता है तो वो आराम से सो जाती है और उसको देखकर लियू मुस्कुराने लगता है और कहता है कि योंग शिफैन की बोट पर रहना इतना बुरा भी नहीं है। दूसरी ओर जियाओ जिन के लिए मैरिज प्रपोजल लेकर उसके टीचर के पास पहुँच जाता है, लेकिन उसका टीचर जियाओ से कहता है कि ये डिसीजन मेरे हाथों में नहीं है क्योंकि जिन अपने फैसले खुद लेती है। तो ये सुनकर जियाओ बहुत खुश हो जाता है कि इसका मतलब मुझे सिर्फ और सिर्फ जिन की परमिशन की ज़रूरत है। तभी वहाँ जिन और लियो आ जाते हैं और जिन जियाओ से पूछती है कि ये सब क्या है और तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तो जियाओ उससे कहता है कि मैं यहाँ प्रपोज करने आया हूँ तुम्हें। ये सुनकर लियो को बहुत तेज गुस्सा आता है, लेकिन वो उस वक्त कुछ बोलता नहीं है। जिन उससे कहती है कि ये सब क्या बचपना है, तुम इस तरह से प्रपोजल लेकर कैसे आ सकते हो? तो जियाओ कहता है कि तुम मेरा दिल चीर कर देखो, मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ और ये देखो ये सारे गिफ्ट की लिस्ट है जो मैं तुम्हें देना चाहता हूँ। जिन जब उस गिफ्ट की लिस्ट को देखती है तो वो चौंक जाती है क्योंकि उसमें बहुत सारे पैसे लिखे हुए थे। लेकिन तभी लियू चिढ़ जाता है और कहता है कि जिन अभी मेरे साथ एक मिशन पर है, इसलिए वो किसी से शादी नहीं कर सकती। तो जियाओ कहता है कि तुम कुछ ज़्यादा ही उसे कंट्रोल नहीं कर रहे हो, तुम होते कौन हो उसे रोकने वाले? और अगर इस मिशन के चक्कर में जिन के हाथ से इतना अच्छा रिश्ता निकल गया तो क्या तुम उसकी जिम्मेदारी लोगे?
तो लियू गुस्से में कह जाता है कि तुम्हें कैसे पता कि मैं इसकी ज़िम्मेदारी नहीं ले सकता? और लियू की ये बात सुनकर सब लोग शांत हो जाते हैं। तभी जियाओ जिनका हाथ पकड़ता है और उसे अपने साथ लेकर जाने लगता है कि चलो मैं तुम्हें अपने पिता से मिलवाना चाहता हूँ। लेकिन तभी दूसरी तरफ़ से लियू भी जिनका हाथ पकड़ लेता है और जियाओ से कहता है कि ये तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाएगी। और इस तरह से जिनको बीच बचाव करना पड़ता है और वो जियाओ से कहती है कि शादी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीज़न होता है, मैं खड़े खड़े नहीं ले सकती, मुझे सोचने के लिए थोड़ा वक्त चाहिए, इसलिए इस बारे में हम कल बात करते हैं और वो जियाओ को वहाँ से भगा देती है। इसके बाद जिन लियू से बात करने के लिए जाती है, लेकिन लियू उससे नाराज़ होता है और कहता है कि क्या तुम जानती भी हो जियाओ और शेंगवेन के रिश्ते के बारे में? शेंगवेन जियाओ को पसंद करती है, लेकिन जियाओ अपनी शादी के दिन उसे छोड़कर भाग गया था। जिन ये सुनकर चौंक जाती है। दूसरी ओर जियाओ के फादर भी उसके इस फैसले से खुश नहीं है, क्योंकि वो जियाओ की शादी शेंगवेन के साथ करवाना चाहते हैं। उनकी तबीयत भी खराब है, लेकिन वो शेंगवेन से कहते हैं कि जियाओ को मेरी बीमारी के बारे में कुछ मत बताना, क्योंकि वो अभी नादान है। उधर लियू की नाराज़गी को दूर करने के लिए जिन उसे समझाती है कि मैं जियाओ से शादी नहीं कर सकती, क्योंकि जियाओ और शेंगवेन एक दूसरे से प्यार करते हैं और मैं उनके बीच में आना नहीं चाहती। और इसके बाद लियू को मनाने के लिए वो उसके लिए खाना तैयार करती है। वो उससे झूठ कहती है कि ये खाना उसने खुद बनाया है, जबकि ये खाना उसने डयांग से बनवाया था। और इसी के साथ आज का ये ब्यूटीफुल सा पार्ट खत्म होता है। तो ये पार्ट आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में मुझे बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो उसे बिना सब्सक्राइब किए हुए मत जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Till then tata, bye bye, sayonara and take care.